कि ऐसे मेहनत का साथ्यों के बारे में पहले सरकारों को सोचने की फुर्षत ही नहीं थी उनके लिश्ट में यह काम ही नहीं थे लेकिन आपके इस सेवक ने पी-एम स्वनिदी योजनास की मदद से आज ऐसे लाखों रेड़ी पट्री वाले सामाने काम करने वाले लोगों के जीवन को उनके परिवार के जीवन को बढ़ला है जिनको कोड नहीं पूचता मोदी उनको पूचता भी है और मोदी उनको पूजता भी है कोई कपड़े धोने का काम करता है कोई जूते बनाने का काम करता है कोई राजमिस्त्री है कोई लोहार है कुमार है सोनार है बढ़ई है मुर्तियां बनाता है पत्थरों में कलाकारी करता है ऐसे अनिक जो मेहनत करके रोजी रोटी कमाते हैं ऐसे लोगों को कि सरकारों ने अपने हाल पर छोड़ दिया था वो जाने उनका काम जाने यह आपका सेवक है जो ऐसे साथियों का जीवन बदलने के लिए पी-एम विश्व कर्मा योजना लेकर आया है यानि जो कीरत करता है उसको सम्मान दिया जा रहा है और मोदी एक और काम कर रहा है जो बे-इमानी करता है जो बे-इमानी करता है उसे उसके पाप की सजाद देने के लिए भी उतना ही काम करता है आप मुझे बताइए बे-इमानों से मुक्ति मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए यह बे-इमानी करने वालों को सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए चुलाओ मैं सबसे पहले उनको पराजित करकर के सजा देंगे कि नहीं देंगे मेरे भाईयों भेनों मैं आज आपको गारंटी देने आया हूँ मैं आपको गारंटी देने आया हूँ जिसने गरिब को लूटा है उसे छोड़ा नहीं जाएगा यहां राजस्तान में भी वो दिन दूर नहीं जब गरिबों को लूटने वाले सलाकों के पीछे दिन गड़ते होंगे मेरे परिवार जिनों हमारे सेवाकाल में बंड छकों की परंपरा ससकत हुई है गरीब कल्यान की जन कल्यान की सबका भला करने की नई परंपरा देश में हमने विक्सित की है देश का करजाता इमानदारी से कमाता है फिर वो इमानदारी से टैक्स बरता है लेकिन 2014 से पहले क्या होता था इमानदारी से टैक्स बरने वाले का पैसा गोटा लो में लूट जाता था और गरीब मद्यमबर के हाथ कुछ भी नहीं लगता था यहां राजस्तान में बीते पांच बरसों में क्या हुआ है इसकी पूरी कथा लाल डायरी में लिखी है डायरी लाल है कारणा में काले है और इन दिनों तो देखिए लूट के जो लॉकर खुल रहे हैं लॉकर और लॉकर खुलते हैं तो उसमेंसे नोटों के धेर निकलते हैं सोने की इंटे निकल रही हैं यह कॉंग्रेस का पाप सामने ला रहा है साथ्यों बीते नव वर्षों में तैष्ट देने वालों की संख्या बड़ी है करदाता को भी भरोसा है कि भाजपा सरकार पाई पाई का सदुप्योग करेगी क्या किसी ने कभी कलपना भी की थी कि भारत में 80 करोड लोगों को मुप्त राशन मिलेगा याद किजिये वो दिन जब करोना का कालखन था कोविड था पूरी दुनिया पर मौत मंडरा रही थी हर किसी के मान में सवाल होता था कि इससे बच पाएंगे कि नहीं बच पाएंगे कोई किसी की चाहते हुए भी मदद नहीं कर सकता था घर चे बहार निकलना ये मोत को बुलावा देना ये हाल थे बहार कारोबार ठप हो गए थे लिकिन ये आपका सेवक सोता नहीं था और मैंने तब किया था किनसी करोड मेरे देर समासी इनके घर का चूला बुजने नहीं दूंगा गरीब को भूखा सोने नहीं दूंगा मा की आँख में आंसु आने नहीं दूंगा और बेस्वास्यों ने जो टैक दिया उसे हमने अपने पास नहीं रखा बलकि बंड़ चको याने गरीबों की ठाली के लिए दे दिया और भाईयों बहनों आप मुझे बताइए जब भूखे को खाना मिलता है तो वो आशिरवाद देता है कि नहीं देता है जरा वो पीछे स्टेडियम है वो भी बताइए आशिरवाद देता है कि नहीं देता है ऐसा कोई पवित्र काम करे तो पुन्य मिलता है कि नहीं मिलता है जब इस देश के 80 करोण लोगों को तीन साल से मुप्त में खाना मिल रहा है तो आशिरवाद मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे पुन्य मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये पुन्य किसके खाते में जाएगा जरा जोर से बताइए पुन्य किसके खाते में जाएगा पुन्य किसके खाते में जाएगा पुन्य किसके खाते में जाएगा पीछे वाले बताए पुन्य किसके खाते में जाएगा आप सबका जवाब गलत है ये पुन्य मोदी के खाते में नहीं ये पुन्य आपके खाते में जाएगा जिन्होंने वोट देकर मोदी को बिठाया है आपने मोदी को बिठाया इसलिए मोदी ये सेवा कर पा रहा है और इसलिए इस पुन्य के हकदार आप है आपके वोट के कारणे पुन्य का काम हो रहा है और इसलिए आपका पुन्य और बड़े आपको भरपुरा सिद्वाद मिले इसलिए मोदी ने संकल्प किया है किन असी करोड लोगों को और पांच साल के लिए ये मुप्तराशन दिया जाएगा हमने टैस्क के पैसों से गरीबों को पक्के घर मना करके दिये